Hello everyone, this is Amaira. I'm a spiritual life coach, motivational speaker, tarot card reader, numerologist and a vastu expert. और मैं हाजिर हूँ आपके सामने नवंबर मंथ का टेरोस्कोप लेकर के। जी हाँ, हम बात करेंगे कि नवंबर के महीने में क्या कुछ होने वाला है, हेल्थ कैसी रहेगी, प्यार के मामले में क्या कुछ चल रहा है, व्यापार में कहाँ अप और कहाँ डाउन देखने को मिलेगा, वो सभी बातें मैं आपको बताऊंगी। और हम बात कर रहे हैं यहाँ पे हमारी दसवीं राशि जो है Capricorn यानी कि मकर राशि। तो मकर राशि वालों के लिए ये नवंबर का महीना कैसा रहेगा उस बारे में बात करते हैं। कार्ड्स आपके लिए आए हैं indecision, wedding, bless change, no, page of swords, hangman, eight of cups, five of cups and the fool. Hmm पहला मैसेज आपके रिलेशनशिप को लेकर के है, आपकी शादी को लेकर के है। तो Capricorn, आप फाइनली अपनी शादी से बहुत ही ज़्यादा डन फील कर रहे हो। आपको लग रहा है शादी में अब आपको समय नहीं देना है, आपको लग रहा है कि इस रिश्ते में बहुत समय दे चुका हूँ लेकिन कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही है, और फाइनली आप अब इस शादी से बाहर जाने का जो है रास्ता नवंबर के महीने मुझे देखते हुए नजर आ रहे हो। आप अपना घर बार छोड़ करके भी आप, हो सकता है कि आप इंडिया में अपनी फैमिली के साथ रहते हो, आप शादी से बहुत डन हो। तो अभी मैं बोलूँ इंस्टेंट मुझे कुछ डिवोर्स दिख रहा है, तो डिवोर्स तो नहीं है लेकिन एक सेपरेशन, एक गैप जो है वो नवंबर के महीने में आ सकता है। आप एक देश को छोड़ करके दूसरे देश में जा सकते हो, तो आपकी फैमिली, आपकी बीवी फॉर एन एग्जांपल यहाँ है, आप बाहर चले गए काम को लेकर के, तो क्या हुआ, रिश्तों के अंदर गैप आ गया, सेपरेशन आ गया। तो वैसा ही गैप जो है मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि आप रिश्तों को लेकर के बहुत ही ज़्यादा डन, बहुत ही लिम्बो वाली सिचुएशन फील कर रहे हो कि ना कुछ प्लस है ना कुछ माइनस है, जैसे इमोशंस के नाम पे कुछ है ही नहीं, कोई फीलिंग्स नहीं है। तो ऐसे में ना आप अंदर से जब डन हो जाते हो तो आपका मन नहीं करता सामने वाले के साथ, इंसान के साथ रहने के लिए, और हो सकता है डिवोर्स आपके भाग्य में नहीं है, तो इसीलिए डिवोर्स लीगल यहाँ पे मुझे कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं दिखाई दे रही है, ना ही आप लीगली कोई एक्शन ले रहे हो इस चीज़ को लेकर के, लेकिन आप इमोशनली जो है अपने पार्टनर से मुझे यहाँ पर दूर होते हुए दिखाई दे रहे हो नवंबर के महीने में। हम्म बात करते हैं आपके काम को लेकर के, तो पेज ऑफ स्वॉर्ड और फूल का कार्ड आया है। तो आप यहाँ पर मैं सिर्फ इतना ही बोलना चाहूंगी कि जो काम जैसा चल रहा है वो वैसा ही चलेगा, मुझे उसमें कोई खास उतार चढ़ाव जो है नहीं दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अगर आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हो, नया काम शुरू करना चाहते हो, और उसमें because उसके अंदर रिस्क बहुत है और आप डरे हुए हो कि नहीं मेरे लिए रिस्क लेना ठीक भी है कि नहीं, इसीलिए मैं ये काम करूँ मैं कि नहीं करूँ, तो मैं बोलना चाहूँगी कि रिस्क आप बिल्कुल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। शुरू में थोड़ा सा टाइम ज़रूर, मैं चार महीने के आसपास का जो टाइम है वो थोड़ा सा you know fluctuate करेगा प्लस माइनस, लेकिन उसके बाद जो है स्मूथ चीज़ें मुझे आपके लिए दिखाई देती हैं आपकी वर्क लाइफ में, ठीक है। तो कोई नया काम अगर स्टार्ट करना चाहते हो, उससे रिलेटेड रिस्क है तो बेशक से ले लो और उसको स्टार्ट कर लो।
यहाँ पर आप काफ़ी कंफ्यूज भी हो, तो ये भी चीज़ एक श्योरिटी देती है कि फॉर श्योर आप कुछ ना कुछ नया स्टार्ट करना चाह रहे हो अपने काम को लेकर के। और ये कंफ्यूजन आपको ये भी हो सकता है कि जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में भी हैं, मैं शादी की बात नहीं कर रही हूँ, सिर्फ रिलेशनशिप की बात कर रही हूँ, वहाँ पर भी आपकी ज़िंदगी में दो दो लोग हैं, है ना। आपको दो, आपको ऑटोमेटिकली दो लोग पसंद हैं और आपके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है कि किसको चूज़ किया जाए, मैं ए को चूज़ करूं या बी को चूज़ करूं। तो काफ़ी डिलेमा में नज़र आ रहे हो, बहुत ही इंडिसीजन है कि आप खुद ही श्योर नहीं हो कि आपको कौन चाहिए या कौन नहीं चाहिए। तो मेरी सलाह मानो तो दोनों को ड्रॉप कर दो, कोई तीसरा आपके लिए लिखा हुआ है, कोई नया इंसान आपकी ज़िंदगी में आएगा जिसके साथ आपकी शादी लिखी हुई है, है ना। तो इन दोनों के साथ ही आपका फ्यूचर नहीं दिख रहा है मुझे, तो best option is this only. जब समझ ही नहीं आ रहा कि किसको चूज करूं तो दोनों को छोड़ दो, है ना, क्योंकि शादी किसी तीसरे के साथ होने लिखी है। तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड जरूर है, लेकिन बहुत क्लियर भी है कि अभी जो है आपकी लाइफ में बहुत ही ब्लेस्ड चेंज एक आना है जो आपकी वेडिंग से रिलेटेड है, यानी कि किसी नए इंसान की एंट्री होनी है जिनके साथ आपकी शादी तय होगी, तो वो इंसान आपका फ्यूचर है। तो अभी आप इनडिसीजन में पढ़ करके खुद को जो है मत तकलीफ दो, क्यों आपने आपके लिए कंफ्यूजन क्रिएट करते हो। तो अगर आप मेरे से बहुत क्लियर कट भी आंसर पूछो कि क्या मैं ए को चूज करूं, मैं बोलूंगी नो। आप बोलोगे बी को चूज करूं, मैं बोलूंगी नो। तो एक्चुअली यूनिवर्स भी हर चीज़ के लिए आपको यहाँ पे नो ही बोल रही है। तो कोई भी मेजर डिसीजन इस महीने आपको नहीं लेना है, अवॉइड कीजिए, अवॉइड कीजिए, ठीक है। और कुछ लोग जो है पुराने रोने धोने लेकर के बैठे हुए हैं, अरे ऐसा था तो मेरी ज़िंदगी अच्छी थी, काश मेरा वो काम हो जाता, इतने पैसे बन जाते, ये प्रॉपर्टी मिल जाती, मेरी गर्लफ्रेंड होती। तो मेरे दोस्त ये ऐसे पास्ट को लेकर के रोने धोने से तो कुछ होना ही नहीं है। आप अपनी करंट एनर्जी को भी ना खराब कर रहे होते हो। Don't do that at least, right. थोड़ा सा पॉजिटिव सोचो, अच्छा सोचो, कुछ अच्छा होना लिखा है लाइफ में। काम को लेकर के भी अच्छा कार्ड आया है, प्यार को लेकर के भी अच्छा कार्ड आया है, लेकिन उसके लिए पॉजिटिव रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोगों के केस में मुझे टीथ सर्जरीज नजर आ रही हैं, तो आपके दांत में दर्द हो सकता है, दांत से रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो है आपको नवंबर के महीने में फेस करनी पड़ सकती है। अगर मैं हेल्थ की बात करूं तो आ, कुछ लोग स्विमिंग का कंपटीशन में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आप जीत भी जाएंगे, अच्छी चीज़ है ये। तो ये काफ़ी पॉजिटिव मैसेज, एक डिफरेंट मैसेज हमें आपके लिए मिला है। बात करते हैं आपके अफर्मेशन कार्ड की। कार्ड आया है सेरेनिटी का। Serenity bestow inner peace, tranquility and calmness of mind. As you become deeply serene and still, you connect to the higher powers of the universe for divine guidance, and your path of life becomes smooth and flowing. Quietly ask your angels to hold you in serenity. I am serene and still, I am serene and still. ये affirmation आपको बार बार बोलनी है। और जब आप serene रह करके, शांत रह करके, कामनेस के साथ भगवान के साथ कनेक्ट होते हो तो आपको जो गाइडेंस भी मिलती है वो करेक्ट गाइडेंस होती है, सही गाइडेंस होती है। तो अपने आप को इस महीने इस एनर्जी में रखने की पूरी कोशिश करें। देखते हैं Capricorn की इस महीने आपको कौन सा स्पेल जो है करना चाहिए, कौन सा रिचुअल कास्ट करना चाहिए आपके लिए। Let's see क्या आएगा आपके लिए। आया लव स्पेल। जरूरत भी आपको, क्योंकि इतना कंफ्यूजन है ना आपकी लव लाइफ में कि मैं पढ़ के भी कंफ्यूज हो जा रही हूँ, तो आप तो जी रहे हैं उस लाइफ को।
Marry meet attraction ritual, यहाँ पे एक अट्रैक्शन रिचुअल के बारे में आपको बताया जा रहा है। Try this super fire attraction spell, है ना। Take a man shaped mandrake root, mandrake एक रूट एक आती है ऑटोमेटिकली, अगर आप स्पिरिचुअल शॉप्स पे जाओगे जहाँ पे एसेंशियल ऑयल्स या उनसे रिलेटेड सामान मिलता है तो वहाँ पे आपको इजीली मिल जाएगी, या फिर किसी भी हर्बल ऐसी जगह पे जहाँ पे बहुत सारी हर्ब्स वगैरह मिलती हैं वहाँ पर भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। मैंड्रेक रूट ले लो और एनी स्टैचू, फोटोग्राफ और figurine of a man और वुमेन, जिस भी इंसान को आप अट्रैक्ट करना चाहते हो उस इंसान की पिक्चर आप ले लो, चाहे वो फिर आदमी है, औरत है, कुछ भी है, ठीक है। Place it on your altar and surrounded with the red and pink roses. अब उस आपने फोटो को मैंड्रेक रूट के साथ अपने ऑल्टर में, यानी कि आपके घर के मंदिर में या कोई भी ऐसा स्थान जहाँ पे आप पूजा पाठ करते हो वहां पर रख दो। उसके आसपास जो है आपने रेड कलर के रोजेस लगा देने हैं, ठीक है। एंड कैंडल्स भी जलाओ रेड कलर की। Place two goblets of red wine beside the arrangement, and दो छोटे छोटे ग्लास आप वहां पे वाइन के भी रख सकते हो, ठीक है। Arrangement and burn candles every night for a week. अब आपने एक हफ्ते तक रोज वहां पे एक रेड कैंडल जलानी है, स्टार्टिंग ऑन फ्राइडे। फ्राइडे से आपने ये स्पेल स्टार्ट करना है क्योंकि फ्राइडे वीनस का डे होता है। सिर्फ sip from one of the goblets and recite, जो आपने दो ग्लासेस रखे हैं वाइन के, उसमें से एक ग्लास में से एक वाइन की सिप लेकर के आपने बोलना है, Merry stranger friend of my heart, merry may we meet again, hail fair fellow friend well met, I share this wine and toast you as we merry meet and merry part and merry meet again. यानी कि ये आप जो है वापस से जो, जो भी कोई आपको पसंद है, आप चाहते हो वो आपसे मिले, आपके साथ आप टुवर्ड्स अट्रैक्टिव फील करे, तो आप ये स्पेल जो है कास्ट कर सकते हो। Capricorn बहुत ही ईजी है, कोई भी मुश्किल इसमें नहीं है, करके ज़रूर देखिए। आई होप आपको ये रीडिंग्स पसंद आ रही हैं। पसंद आ रही हैं, अपना पर्सनल सेशन बुक करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप इंस्टाग्राम पे भी हमें डायरेक्ट मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। Thank you so much for watching.